गौालियर व्यापार मेला परिसर में संचालित विवाहिक मैरिज गार्डन की टेंडर परक्रिया लंबित पड़ी हुई है। मैरिज reading का ठेका लेने वाले व्यापारियों का कहना है कि कई बाद टेंडर खोण लेके प्रयास किये गए। लेकिन हर बार मेला प्रसाशन दूआरा किसी ना किसी बहाने से टेंडर प्रगया को रोग दिया जाता है वहीं गौले व्यापार मेला प्राधिकरण के सचीव का कहना है कि टेंडर की प्रग्रिया चल रही है और जल्द ही टेंडर खोल दिये जाएंगे जन्वरी में ये जानबूच के कुछ ब्यक्ति विसेश को फायदा पहुचाने के लिए दो साल से प्राधी करण का रेविन्यू लॉस किया जा रहा है जो पुराने गार्डन संचालित कर रहे हैं आज भी उनके पैसे नहीं देने के बाद डेड़ करोड रुपे की रिकवरी निकालने के बाद आज भी वो टेंडर वैसे चल रहे हैं शादियां वैसे ही हो रही है और उस ब्यक्ति ने प्राधी करण पर इतना प्रेशर बना के रखा है कि हर बार किसी ना किसी करण ये टेंडर रुखवा दिया जाता आज सभी गाड़नों में आठाट नौनो टेंडर आए लेकिन आखरी में टेक्निकल में कि वही एक सीए से वेरिफाई कराने के लिए ये रीजन देखे टेंडर रुखवाया गया है जो कि ये रीजन जाए जाइज नहीं है टेंडर की कारवाई चल रही थी और आहमें टेंडर जारी भी किये थे और आज उनकी टेक्निकल खोली गई है और टेक्निकल का परिक्षिन किया जा रहा है लंगे समय देखे लेखे जो भी संचाला का तो संचाला कर रहे हैं नए वह गद्नो को संचालान नहीं इंग रहा है है दो के पजिसन आवारे पास आचके हैं और बागी के लिए हमने करट्सा को निविदन किया और वह से वह वह जआ सम्मत कारवाई ति चल रहागे